Hello friends, welcome to Equitytable. आज हम आप लोगों के सामने लेकर आए हैं एक बहुत ही दमदार pharma stock जिसका नाम है Glandpharma. Glandpharma को अभी एनालिसिस करेंगे हम कि Glandpharma की क्या फाइनेंशियल फाइनेंशियल कंडीशंस हैं। इसके बाद हम Technical analysis करेंगे और ये डिस्कस करेंगे कि ये क्या हमें ख़रीदने लायक इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए सही है या नहीं। तो मार्केट कैप इसका thirty two thousand five hundred crore का है। करंट प्राइस जो चल रहा है one nine seven four, R O E nine point seven three, return on equity and return on capital employed thirteen, face value one rupees का है। डिविडेंड यील्ड कंपनियां होती हैं pharma sector से वो थोड़ी महंगी रहती हैं, उनकी पी थोड़ी ज़्यादा होती है। देखते हैं, आइए देखते हैं अगले स्लाइड्स में। ये इसके प्रॉन्स हैं। कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री, थोड़ी बहुत डेट हो, होगी इस कंपनी में, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी बता रहा है। Company is expected to give good good quarter. और इसके कॉन्स क्या हैं, इसकी तो जो खराबियां हैं, प्रमोटर होल्डिंग डिक्रीज हुई है, प्रमोटर होल्डिंग डिक्रीज हुई, company has a low return on equity, साढ़े बारह परसेंट रिटर्न ये लो बनाया हुआ है। Dividend yield pay out has been at fourteen point two percent profit over the last three years. Dividend pay out बहुत ही कम करते हैं, फिर भी अभी इन्होंने बीस रुपये का डिविडेंड किया तो ये तो कम ही है। दो हज़ार के प्राइस पे बीस रुपये का डिविडेंड तो वन परसेंट हुआ, वन परसेंट डिविडेंड देते हैं जैसा इन्होंने डिस्क्लोज भी किया हुआ है। आइए नेक्स्ट स्लाइड को, स्लाइड को देखते हैं। पीयर कंपैरिजन, पीयर कंपैरिजन से आप तुलना करते हैं तो देखते हैं कि ये ऊपर से नीचे, जैसे ऊपर हाई, ऊपर जो है ज़्यादा मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनियां हैं और प्राइस के वाइज भी ज़्यादा हैं, लेकिन ये सजाया रहता है मार्केट कैप, मार्केट कैप के अनुसार मार्केट कैप असेंडिंग ऑर्डर में रहता है, नीचे कम मार्केट कैप वाली होती हैं। तो Glandpharma तीसरे नंबर की कंपनी है और इसका, इसका देख रहे होंगे कि डिविडेंड यील्ड वन परसेंट है, वन परसेंट बहुत ही कम, वन परसेंट सिर्फ एक अजंता फार्मा का है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं क्वार्टरली रिजल्ट। क्वार्टरली रिजल्ट में ये इसका सेल्स, सेल्स जो है सबसे ऊपर, सेल्स के ऊपर ध्यान देंगे, सेल्स के लगातार बढ़ा है, सेल्स लगातार बढ़ा है। जून में क्वार्टर में थोड़ा सा सेल्स कम आई है। प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो प्रॉफिट मार्जिन भी घट रहा है, प्रॉफिट मार्जिन इसका घटा हुआ है, घट रहा है। टैक्स, टैक्स तो बढ़ा है क्योंकि इन्होंने अभी लोन लिया था। और नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट 144 करोड़ का है, प्रॉफिट भी इसका कम ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है। आगे, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं profit and loss. Profit and loss statement में वही सेल्स की बात कर रहा है, प्रॉफिट मार्जिन की बात हो रही है और डिविडेंड पे आउट। आगे बढ़ते हैं balance sheet, yes balance sheet, balance sheet में आप जब देखते हैं इक्विटी कैपिटल इन्होंने फर्दर रेज नहीं किया है, सोलह का सोलह, सोलह का सोलह और बोरोइंग देखो बोरोइंग में इन्होंने लोन लिया हुआ है थ्री सेवेंटी फाइव करोड़ का मार्च ट्वेंटी फोर में, इसीलिए इनका अभी थोड़ा दबाव आया हुआ है, बैलेंस शीट थोड़ा ख़राब दिख रहा था। और इनका अदर एसेट्स अदर एसेट्स भी बढ़ा हुआ है। आइए आगे देखते हैं, आगे वाली स्लाइड में, आगे वाली स्लाइड में cash flow, negative cash flow है, इसमें निगेटिव कैश फ्लो है। अभी तक तो मार्च में बहुत ही अच्छा पॉजिटिव कैश फ्लो उतना है निगेटिव कैश फ्लो, बट इनके ऑपरेटिंग एक्टिविटी देखेंगे तो इनके ऑपरेटिंग एक्टिविटी से जो आय है वो बड़ी है इन्वेस्टिंग। हाँ तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं इसके फाइनेंशियल चार्ट पे। ये Glandpharma का मंथली चार्ट है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये मंथली चार्ट है। Monthly chart means one candle one month को दिखाता है। अभी ये वन मंथ में इसकी लिस्टिंग प्राइस ये थी, लिस्टिंग प्राइस के बाद ये ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ये ऊपर गया, हाई चार हज़ार पैंतालीस सौ के आसपास हाई बने और कंटिन्यूअस एक बड़ी गिरावट आई और ये गिरा कर नौ सौ के आसपास आ गया और फिर ऊपर नीचे ऊपर नीचे, अभी ये ऊपर नीचे इस तरह से ये कंसोलिडेट कर रहा है। और इसको कंसोलिडेट करने के बाद क्या होगा, अभी इसके मंथली चार्ट से हम वीकली चार्ट में चलते हैं। वीकली चार्ट में देखते हैं कि ये वीकली चार्ट में क्या ये इसका वीकली चार्ट है और अभी जो माहौल है इसका वीकली चार्ट है। वीकली चार्ट में जैसा आप देख रहे हैं, वीकली चार्ट में ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस तरह से ऐसे ऐसे करके ऐसे कर रहा है। अभी हमको लग रहा है कि ये बाईस सौ बाईस सौ पचास के आसपास जाना चाहिए, इसके बाद ही थोड़ी सी गिरावट की मूवमेंट होगी। अभी क्योंकि अभी जो मार्केट का सिनेरियो है, निफ्टी का जो सिनेरियो है वो थोड़ा सा बदला हुआ है। लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि निफ्टी में भारी गिरावट आ सकती है। तो जब डिफेंसिव ये डिफेंसिव प्लेयर होते हैं, फार्मा को डिफेंसिव माना जाता है, तो इसमें ये अपनी उछाल दे सकता है। और आज ऐसा हुआ भी है, आज कुछ हुआ भी है। देखो पिछले दिन की अपेक्षा आज वॉल्यूम ज़्यादा है, जबकि अभी ग्यारह बजने वाले हैं, ग्यारह अट्ठाईस हो रहा है और अभी ये वॉल्यूम भी पिछले दिन की अपेक्षा आज बढ़ा है और प्राइस में भी मूवमेंट आपको दिख रहा होगा। तो इस तरह से हम आज Glandpharma को ले आए थे और आपने देखा इसका फाइनेंशियल और Technical analysis को किस तरह से हम लोगों ने देखा। और हम मैं इसमें कोई ट्रेड लेने के लिए रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, इसको फॉरवर्ड लुकिंग स्टेटमेंट भी ना समझा जाए। और मैं ये ट्रेड खुद लेने के लिए किया हूँ और मैं इसमें खुद ट्रेड लूँगा। Thank you for watching my channel.